हलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर केतंशा अमदावाद गुजरात से इस वीडियो में मैं बात करूगा हुम्येपितिक मेडिसिन श्टिक्टा पल्मोनीरिया उसके बारे मैं बात करूगा यह मेडिसिन ज्यादा तर साइनस नात बंध होना खांसी और रुमेटिजम पे नोज सिम्टम्स बताओ तो कभी आपको शर्दी हुई और कोई दवाई ले लिए जिससे शर्दी बंध हो गए लेकिन वो डिस्चार्ज सीर में भर जाता है ऐसा लगे कि यह पूरा भारी-भारी लगता है यहां ब्लॉक लगता है ऐसा कुछ लगे कि अगर छीक आ जाए य लोज में कुछ पानी के ऐसा कुछ नहीं लगेगा लेकिन ड्राइफ फिलिंग आएगा तो सीदत के साथ ड्राइफ फिलिंग यह उसके सिम्टम्स है नाथ बंध हो जाता है एक खांसी अस्थमा इसकी बहुत अच्छी दवाई है खांसी कब होती है ज्यादा तर लेटने प बंध निकलता है मॉर्निंग में और यह पेशन को मीजल्स के बाद खांसी होती है दूसरा कि अगर आपको फ्लीव हो गया इंखली जाका बुखार आ गया और बुखार के बाद खांसी हो जाए इसकी भी बहुत अच्छी दवाई तो अस्तमा और खांसी की बहुत अच्छी दवाई है और एक रुमेटिजम की दवाई है जिसको बहुत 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 है अगर आपके जोइंट्स में पेन हो और उसको हाउसमेड नहीं बोलते है वो क्यों हाउसमेड नहीं है और उसके डीटेल में सिंप्टम्स क्या है वो मैं पिपीटी के थूँ फिर से मेडिसिन पूरी बताता हूं तो जिसको भी डीटेल में श्टड़ी करना है और कौनसी पोटेंसी में दवाई लेना चाहिए यह मैं आपको आगे वीडियो में दिखाता हूं तो आप बने रहे हैं मेरे साथ पूरी मेडिसिन के बारे में जानकारी लेने के लिए पल्मोनेरिया स्टिक्टापी बोलते हैं वो जनरली मनती है अब आप देखो कि एक साइड यह प्लांट है और दुसरी साइड लंग्स के टिश्यू है तो क्लियर कट आपको ऐसा ही लंग्शिप के उसके प्लांट है और यह दवाई लंग्स पर ही इफेक्ट करने वाली मतलब अस्तमा और कफ यह इफेक्ट करने वाली दवाई है तो प्लांट का भी पिक्चर हमारे लंग्स के पिक्चर के बराबर उसके एक्सरे के बराबर है कौन-कौन से डिजीज में यह मेडिसिन काम करती है तो आप देख सकते हो कि अगर किसी को सोर थोट है आवाज बैठ गई है कोल्ड है क है ब्रॉंकायटी से है अस्त्मा है ऐसी कंडीशन में पहुत अच्छे से काम करती है throw है please के बाद मैंने बुला कि खांसी होती यहां house इंनल इस क्या है ये फीवर मतलब allergic condition में ये दवाई बहुत अच्छा काम करती है measles के बार जो खांसी होती है उसमें बहुत अच्छी दवाई ये काम करती है और ये उजीना उजीना में जो नाक में से secretion होता है और ये secretion की वज़े से नाक में से smell आना या तो यू बोल सकते हैं कि वहां काफी changes हो चुके है खासकर करें डिश्या जितना यह होता है जलग होता है कि उसकी वज़े से अंदर नाक में पूरी तकलिफ हो जाती है और एक pot disease जिसको इंट्रेश है मैं बताओं कि pot disease क्या है तो हमारी back में जब TB होता है तो उसकी वज़े से पूरी जो spinal cord है वो collapse हो जाता है इसको kyphosis पूलते है उसका shape change हो जाता है तो खास करके tuberculosis जो back का होता है उसकी वज़े से यह problem होता है और उसका mind के बात करें यह patient है उसको ऐसा feeling आता है कि मैं हवा में float कर रहा हूं और दूसरा यहां एक अच्छा symptoms है कि patient को बात करने की बहुत मन होता है about anything and everything कोई भी बात करेगा चाहे वो सामनाय वाला सुने या न सुने लेकिन उसको बोलने की बहुत आदत है उसकी टंग कभी बन नहीं रहती हमें यहां लेकेसिस नाम की दवाई याद आएगी कि हुम्यपितिक में लेकेसिस ऐसी दवाई है कि ग्रेट लोकसिटी है इस तरह से आप स्टिक्ट्रा में भी देख सकते हो कि सामने वाला सुने या न सुने बस patient को तो बोलते ही रहना है सीर के सिंटम्स मैंने बताया कि सीर भारी रहता है और यह शर्दी रूप जाने की वज़स से discharge होने से पले हेडेक होता है patient को ऐसा लगता है कि discharge हो जाए तो अच्छा है मेरा सीर हलका हो जाए और यहां root of the nose में pressure फिल कलता है patient और patient को ऐसा लगता है कि आवाद सेंद नहीं होती है नौश्य वामिटिंग होता है बस सो जाओ यह patient में एक flu type के symptoms है कि खुद को बीमार मैसूस करेगा और ऐसा लगे कि बस मैं लेटा रहू शर्दी की वज़े से मुझे कुछ चैन नहीं होता है दोस्ट के symptoms मैंने बता है इस तरह से है कि dryness है आप यहां काली बीच से compare कर सकते काली बायक्रोमिक में क्या है उसमें भी नात बंद है व दिश्चाज होता है अगर वो प्येशन डिकालेगा तो कफ निकलेगा और कफ का यहां चिप करेगा दूसरा अपने हाथ में पूरे रोब टाइप धागा टाइप पूरा दिश्चाज निकलेगा वो काली बायक्रोमिक में है और स्टिक्टा में भी हेडेक है नाक बंद है स की वर मतलब कोई अलर्डिक की वज़स से आपको साइनर सो एस नीजिंग हो तो श्टिक्टा बहुत अच्छी दवाई है तो और पेशन को ऐसे उंगली डालने का मन होगा और उंगली डालके जो भी अंदर डिश्चाज कलेक्ट हुआ है उसको निकालने का मन होगा तो और साप करने का मन होगा अब बाता एक क्योंकि हम जानते है कि यह खांसी के बहुत अच्छी दवाई अस्वा की बहुत अच्छी दवाई है तो गले में कुछ सेंशेशन आए रहा ऐसा लगेगा कि कुछ भरा हुआ है कुछ है और उसको वह निकालने के लिए पेशन खांसता रहेगा और मतलब जिसको बहुत बोलने का पेशा है जिसको बहुत जोर से बोलना पड़ता है और उसकी वज़े से उसकी आवाज बैठ जाए उसके लिए है फिवर मतलब मैंने बताए उस तरह से एलर्जिक की वज़े से लेकिन कहीं पर भी यहां ड्राइनेस वर्ण च्रीक्ता यूस करता हूओ अभी जो भी पेशेंस मेरे पास आता है उनको राट की खांसी बहुत ज़लादा होती यह लेट जया हुए उसके बाद उनको खांसी आते है उसमे और रालिया आर यूज करता हो रूमेक्स मेडिसिन यूज करता हो हायोसाइमस य已經 करता तो खांसी कब आती है इवनिंग से आती है रात को आती है वो सो नहीं सकता है और राय खांसी आती है सीजियर खांसी होती है और उसके साथ हिड़े को दरबी रहता है खांसी कब होती है अगर आपको बुखार आ गया फ्लू हो गया और फ्लू के बाद अगर आपको खांसी हो गई या तो आपको बच्छों को मिजल्स होते है मिजल्स के बाद अगर खांसी चालू ही और वो भी काली खांसी की तरफ वूपिंग कव जिसको बोलते हैं बार्किंग कव और रात को ज़्यादा होती है और मौर्निंग में उसका कव निकलता है कि इसके बहुत अच्छे सिम्टम्स है तो स्पाजमोलिक कव जैसे खांसी बढ़ती जाएगी और अब मैंने बोला कि यह बहुत अच्छे जॉइंट्समें की मेडिसिन है रूमेटिजम की मेडिसिन है तो ज्यादा तरे सोल्डर और बाइसेप और यह सब मसल्स अफेक्ट करत है फिंगर में भी पैनाता है ठाइज में टोज में वहां स्वेलिंग होजाती है तो वह सारे सिम्टम्स है और अब मैं बता हूँ कि एप मेडिसीन हाउस मेडिसनी मतलब किया आप यह पिक्चर देखो के तो पता चलेगा कि लोग जिसको अगर घर में निलिंग करके काम करना पड़ता है खास करके जो पोचाव अगरा करते हैं उनको नी कॉंस्टेंटली अफेक्ट होता है उन पर प्रेशर की वजह से वो जोइंट होता है आप देख सकते हो कि इस तरब का ज्यूंट हो जाता है तो उसको हाउसमेड नहीं बोलते हैं कि वो इंजरी की वज़़े से प्रीपटेलर वर्साइटीस बोलते हैं उसमें पानी बर जाता है और उसमें वह आगे पिक्चर में देखा उससे पुरा रेड हो जाता है और बहुत दज़्ध होता है तो जो लोग निलिंग करके काम करते हैं जिसका नी ग्राउंड पे टच होता है खासकर करके जो पूछा अगर करते हैं बैठके उनके लिए जो प्रॉब्लम होता है उसमें यह दवाई बहुत अच्छे से काम करती है और भी क्या दवाई यह है जो हाउसमेड नी में यूज़ होती है तो बेंजोएक एसीड कैलकरिया फ्लोर आयोडर्म मर्कुरियल सिलीशिया इस सारह की बहुत स है इस जिसको बोलते है पानी बर जाता है एक्यूट साइनोवाइटेस इसकी मेडिसी ने एपीस ब्राइनिया है पार काली आयोडाइड पलसे टीला रश्टॉक सिलीशिया हम ज्यादा तर रश्टॉक्स यूज़ करते हैं लेकिन हमारे मांड में स्टिक्टा भी नहीं आती है नोस के अंदर ड्राइनेस मैंने बता है कि पेश्टन को ऐसा फिल होता है कि बस नाक में सुकापना गया है तो थूजा भी मेडिसीन है इस्टिक्टा तो हई है सेम्यूकस है नक्स मॉष्टा है ग्रैफाइटी से नेक्रमूर है लाइकोपोडियम है यह सारी मेडिसीन ना पी जाएगा और नाक में स्कैब बन जाते हैं मतलब कई लोगों को उंगलिक करके उसको निकालना पड़ता है क्रश्ट बन जाते हैं इतनी शर्थी और नाक के डिश्चाच की वज़ज़ से अंदर स्कैब बन जाते हैं क्रश्ट बन जाते हैं उनके लिए दवाई इसमें क और चिपक गया हो उसके लिए रैपर्टी में एक ही दवाई है फॉस्फरस और अगर आपने निकाला और उसमें से ब्लीडिंग हुआ तो जब तक नया क्रश्ट फॉर्मेशन नहीं होगा तब तक वहां वह गाव रहेगा वह सर्फेस रो रहेगी उसमें आप आर्सेनिक आपको चाहिए तो संग्यूनेरिया तो कफ आप्टर दे मीजल्स तो ड्रॉसेरा पल्से टीला और स्टिक्टा और और सारी मेडिसिन करके थर्टी एट मेडिसिन ऐसी है कि जो इसमें यूज होती है तो आप देख सकते हो कि यह पूरा श्टिक्टा का डिस्क्रिप्शन था मट्रिया मेडिका था यूजवली जब आपको एकुट प्रॉब्लेम हो तो आपको साइनस का प्रॉब्लेम हो और नोज ऑक्स्रक्शन तो बहुत खासी हुई तो एक हंडेड एमेल पानी में दस गुल दो और जो पानी तयार होता है उसमें से हर दो गंटे पे एक चमच पा है और ज्यादा प्रॉब्लेम नहीं है तो आप तीन तीं गुली तीन बार भी ले सकते हो तो यह मेडिसिन कौप काली ब्राइकरोमिकम ब्राविनिया टॉसेरा अरालिया इसके साथ कंपेर कर सकते हैं आशा रखता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा प्लीज थ कि आपको यह वीडियो